इसमें हम अपनी जालर बनाएंगे तो चली इसमें जालर बनाना शुरू करते हैं यह देखिए मैं 11 नंबर की करोशिया ली है अब इसमें हम गरी नून से एक लाइन बनाएंगे यह देखिए मैं गरी नून ली है यहां से निकालके इसको ऐसे तिंग चैन बना लेंगे अब दागा गुमाएंगे एक बार निकालेंगे दागा गुमाके दुबारा इसमें से निकालेंगे और ऐसे एक मौती बना लेंगे अब एक चैन बनाएंगे, अब हम दो सिंगल करोशिया छोड़के अगले वाले मैं से डालके दागा गुमा के दो बार निकालेंगे और एक मोति बना लेंगे, अब एक चैन बना लेंगे, फिर से दो सिंगल करोशिया छोड़के ऐसे निकालेंगे, ऐसे दो बार दागा गुम और पांच बनाएं गेंगे, फिरसे एक चैन बनाएंगे, तो सिंगल क्रॉष्य च्टोड़ा करें करें करके ठाहर श सकेक। लिए यह एक मोटी बना लिए यह देखे ऐंब हम पांच मोटी बना लिए हैं अब हम दो चैन बनाएंगे एक, दो, तीन, तीन सिंगल क्रोश्या छोड़ देंगे और ऐसे दागा गुमा के निकाल लेंगे फिर से दागा गुमा के ऐसे निकाल लेंगे और एक मोती बना लेंगे अब दो चैन बनाएंगे फिर से हम तीन सिंगल क्रोश्या छोड़ देंगे और एक बार दागा गुमाके निकालेंगे दो बार दागा गुमाके निकालेंगे और ऐसे मोती बना लेंगे अब एक चैन बनाएंगे अब हम पांच मोती ऐसे बना लेंगे कि देखिए हमने यहां पांच मोती बनाए है फिर हमने दो चैन बनाके एक मोती बनाया है तो ऐसे पांच मोती हूं आगे बनाएंगे एक चैन बनाएंगे फिर ऐसे दागा गुमाके निकालेंगे एसे दो बार दागा गुमाके निकालेंगे एक चैन बना लेंगे दागा गुमाएंगे दो सिंगल करोश्या छोड़के निकाल लेंगे एक मोती बना लेंगे ऐसे हम पांच मोती बनाएंगे देखिमारे पांच मोटी हो गया है और हम रिम तो चैन बनाएंगे अब तीन सिंगल करोई चोड़के एक मोटी बना लिए अब फिर छोड़े दो चैन बना लिएगे देखें पांच मोकी बना के फिर दो चैन बना का है एक मोकी बनाएंगे ऐसे हम पूरी लाइन को कंपलेट करेंगे नियसे दागा घुमाके निकाल लेंगे फिर दागा घुमाके सिमीश का लेंगे और ऐसे एक मुटी बना लेंगे एज रेक हें बना दिए पैर दागा कुमा के निकालेगे फिर दागा कुमा के निकाने है ऐसे हम दो आरा दागा गुमा के निकालेंगे और एक मौती बना लेंगे पर एक दागा को माके निकालेंगे और मौती बना लेंगे िसाइख है यह ना करोण चोड़गे ऐसे दो बार मिकालके मौती बना लेंगे पिर दो चैनर लेंगे इस देखिए हमने पांच मोटी बनाई है फिन तो चयन में जाबनाए है Eden total प्रेंगे taking a time to join a kषित व्हीद फूरुच मुति बनाए है है dengan person यह हमारी टोटल बारा है तो हम 6 पे अपनी जालर का डिजाइन बनाएंगे ऐसे हम 6 काउंट कर लेगे और 6 पे अपना डिजाइन बनाएंगे यह हम एक साइड की जालर बनाएंगे ऐसे दूसरे कलर की उन लेंगे और ऐसे निकाल के तीन चैन बना लेंगे एक दो तीन अब ऐसे दागा गुमा के निकाल लेंगे फिर से दागा गुमा के निकाल लेंगे पिर ऐसे बंद कर देंगे, ऐसे हम तीन बार दागा गुमा के निकालेंगे, फिर एक चैन बनाएंगे ऐसे दागा गुमा के निकालेंगे, फिर इसे दागा गुमा के निकालेंगे पिर से दागा गुमा के निकालेंगे, ऐसे तीन बार हम दागा गुमा के निकालेंगे और ऐसे एक मोती बना लेंगे अब एक चैन बनाएंगे, दागा गुमा के ऐसे निकालेंगे, ऐसे तीन बार हम निकालेंगे और इसको ऐसे बंद करके एक चैन बना लेंगे यह एमारे चार मोती बनेगे यह देखिए एमारे चार मोती बन गए बन गए अब हम चोदा चैन बनाएंगे अब चोदा चैन बना लेंगे अब देखिए एमने चोदा चैन बना लेंगे चैर मोती बना लेंगे ऐसे दागा गुमा के निकालेंगे ऐसे हमें तीन बार दागा गुमा के निकालना है और ऐसे बंद कर देंगे यह मारा एक मोती बन गया इसमें हमने चोदा चैन बनाई है अब एक चैन बनाएंगे अगले वाले में ऐसे तीन बार दागा गुमा के निकाल लेंगे और ऐसे बंद कर देंगे फिर एक चैन बनाएंगे फिर दाग poured हमें के निकालेंगे ऐसे हम तिन वार निकालेंगे पैसे बंद करके एक टैना बनादेंगे फिर सिर्ट हम दागा गुमा के से तिन वार निकालेंगे फिर हम 14 चैन बना लेंगे एक मोति हमारा वीट में इसको छोड़ कि हम ऐसे दागा उमा के यहां से निकाल लेंगे इसमें हमारे च्यारिया लोकलर के मोति बनेंगे चैन बनाएंगे फिर दाब गुमागे अगले वाले में से आशे तीन बार निकाल देंगे फिर ऐसे बंद करतेंगे फिर एक चैन बनाएंगे फिर ऐसे अगले वाले में से निकाल देंगे फिर ऐसे बंद करतेंगे फिर एक चैन बनाएंगे फिर अगले वाली में इसे ऐसे निकाल लेंगे ऐसे हम ये पांच बनाएंगे हमारे एक साइड में ये पांच लाइन बनेगी है लोगे ऐसे बनाते हम ये पांच बनाएंगे फिर ऐसे चोदा चैनल बना लेंगे और बीच वाले मोती एक मोती को छोड़के ऐसे दागा गुमा के तीन बार निकाल लेंगे ऐसे तीन बार निकाल के ऐसे बंद कर देंगे यह हमारा एक मोती बन जाएगा ऐसे दागा गुमा के निकाल लेंगे ऐसे तीन बार दागा गुमा के निकाल लेंगे और ऐसे एक मोती बना लेंगे फिर एक चैन बनाएंगे फिर ऐसे दागा कुमाखे तीन बार निकाल लेंगे ऐसे तीन बार निकाल लेंगे और मोती बना लेंगे फिर एक चैन बनाएंगे फिर तीन बार ऐसे दागा कुमाखे निकाल लेंगे अब हम चोता चैन बना लेंगे ऐसे बनाती हम पूरे राउंड को पूरा करेंगे अब हम पूरा करेंगे आई तो आई बना लेंगे झाल झाल जाल झाल जाल लेंगे ऐसे तीन बार दागा गुमा के निकाल लेंगे और एक मोती बना लेंगे यह देखिए हमारे पैटर्न की च्छाय बनी है यह मारी टोटल 6 बनी है एक पैटर्न में आप आप 새 बनेगे अब इस में हमारे तीन मोती बने कि ई हमायोज लिगे ठीन चैनल बना के एक बार दागा गुणाया दो बार दागा गुणाया आइसे तीन बार दागा की निकाल लेंगे घरएवज फट्टेंगे अपर ऐस मो दऺना लेंगे लृति बना रोय। तीन तीन बार बार दावा गुमा के निकाल लेंगे और ऐसे मौती बना गेर धिंगे मड़िये पेहले च्यर मोटी बने अब हम मरतीन मोती बन पन था कर गोल्ए है हम दिंगे इसमें हमी मिर्स लापनाई थी हिस्मिंग démocrow भूफ देरा ज़न बनाएंगे यह देखे में तेरा चैन बना ली है अब ऐसे दागा गुमा के तीन बार निकाल लेंगे और मोती बना लेंगे फिर एक चैन बना लेंगे फिर ऐसे दागा गुमा के तीन बार निकाल लेंगे कि मूर्णी बना लेंगे फिर एक चैन बनाएंगे फिर दागा को मैं कैसे तेन बार निकालेंगे अधम फिरसे तेरा चैन बना लेंगे अब हम फिर से तीन बार तागा गुमा कैसे निकाल लेंगे और मोती बना लेंगे इस पूरी रांड कैसे ही कम्पलीट करेंगे बार पार गुल पिर रांबेंगे болगे मेरें रेंगे चारी बना लेंगे तो है रेंगे निन सेफेस थो से रांबेंगे कैसे नियाा है अरशечатρω्स आड रेंगे लेगी जाम एकाच दो कि मलेगे घएन Jeart ऐसे तीन बर्दागा को माके निकाल लेंगे और मोती बना लेंगे यह देखें मारी दो राउंड बनके त्यार हो गए है यह देखें मारे दो राउंड बन गए है इसमें मारे चार चार मोती बने है और उपर ले राउंड में मारे तिन तिन मोती बने है अब हमारे दो मोती बनेंगे इस राउंड में हम दो दो मोती बनाएंगे और बारा बारा चैन बनाएंगे ऐसे इसको बंद कर लेंगे और तीन चैन बना लेंगे इक दो तराग गुमा कैसे तीन बार निकाल लेंगे आपर ऐसे मुति बना लेंगे अब एक चैन Napini आ कि ऐसे दागा गुमा के तीन बार निकालकर हम तूसरा मुति बना लेंगे ऐसे दो मुति बना के इसे राउंड में यह देखे हमें बारा चैन बना ली है दागा उमा के तीन बार निकालेंगे और एक मौती बना लेंगे अब एक चैन बना के अगले वाले में फिर से एक मौती बना लेंगे अब फिर से हम बारा चैन बना लेंगे इस राउंड को हम ऐसे ही बनाते हुआ पूरा करेंगे झाल झाल यह देखिए हमारे तीर राउंड पूरे हो गए है अब इसमें हम ऐसे बंद कर गए तीन चैनल बना लेंगे और एक मोती बनाएंगे ऐसे एक मोती बनाके हम छे चैन बनाएंगे ऐसे छे चैन बना देंगे अब इन तीनों चैनों को हम एक साथ ऐसे जोड देंगे अब हम फिर से छे चैन बनाएंगे अब हम फिर से इसमें एक मोती बनाएंगे ऐसे तीन बार दागा गुमा के एक मोती बना लेंगे अब फिर से हम छे चैन बनाएंगे और इन तीनों चैनों को हम एक साथ जोड देंगे फिर से अच्छा चैन बनाएंगे और ऐसे जोड देंगे ऐसे इस पुरे राउंड को हम कंपलीट करेंगे ये देखे हमारा राउंड पूरा हो गया है और अमारी येलो राउंड कंपलीट हो गया है अब इसमें हम गरीनों से बनाएंगे दूपनीं से हम गरीनोंगर से तिंगर बनालेंगे और यह कुछान लिये है डागा को माइफ़ निकालेंगे एसे द्योगा कुमा करें मिण निकालेंगे और इसमें आइप शेन बनाएंगे ऐसे एक चैन बना लेंगे ऐसे किसी हम दागा गुमा के ऐसे दो बार निकालेंगे और एक मोती बना लेंगे ऐसे मोती बना लेंगे बेच चैन बनाएंगे अब हम ने जाबे पंद किया था मापी एक मोती बनाएंगे ऐसे हम टूटल पाँच मोती बनाएंगे एक ऐसे बंद करते हैं एक पिर चेन बनाएंगे और ऐसे दो बार गएar यह गुमाके निकाल देंगे एक मुटी बना लेंगे पिर चेन बनाएंगे ऐसे ठोटर पांच मुटी बना लेंगे देखे इमारे पाँच मोती बन गए है अब हम दो चैन बनाएगे एक दो और चाह पर हमारा यह लो एक मोती है वह पे हम एक करीन मोती बना लेंगे अब फिर से फिर दोड़ार बनाएगे भ invis foil पाँच मोती बना लेंगी इस राउंड को हम ऐसे पूरा कर लेंगे कर दो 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 झाल झाल कि अच्छान बना लेंगे और ऐसे मॉक्ति बना लेंगे फिर शेक चैन बनागे एसे दागा गुंगा के दो बार निकाल लेंगे और ऐसे मॉक्ति बना लेंगे यह देखें हमारा ग्रीन उनका राउंड कम्प्लीट हो गया है यह देखें इसमें हमारे यह पांच लाइन बनेगी एक दो तीन चैर पांच इसमें हमारे पांच बनेगे यह देखें इसमें यह मारे चैन बनेगे अभी इसमें हमारे पांच बनेगे फिर यह दागा निकाल के तीन चैन बना लेंगे ऐसे तागा गुमा के तीन बार निकाल लेंगे और बंद करके एक मोती बना लेंगे ये देखे हमने मोती बना लिया है अगले वाले में भी ऐसे तागा गुमा के तीन बार निकाल लेंगे और मोती बना लेंगे इसमें मारे टोटल चैर मोती बनेंगे ऐसे देन बार दागा कुमा के निकाला और मोती बनाया इदेख इमारे चैर मोती बन गए है अब इसमें हम चोदा चैन बनाएंगे ऐसे हमें चोदा चैन बना लेंगे और ऐसे बनाती है पूरे राउंड को हम कंप्लीट करेंगे यह देखिए इसमें हमारे 6 बने है अगले राउंड में हमारे 5 बनेंगे इसमें हमारे 5 बनेंगे ऐसे हमारे 5 बनेंगे फिर हमारे 4 बनेंगे फिर हमारे 3 बनेंगे फिर 2 फिर एक ऐसे बनाते हुए हम एक साइड की जालर को कम्पलेट कर लेंगे यह देखिए हमने एक साइड की जालर कम्पलेट कर ली है यह देखिए पहला हमने 6 बनाए फिर 5 बनाए फिर 4 बनाए फिर तीन बनाई फिर दो बनाई प्लास्ट में मारा एक बना है और हमारी एक साइड की जालर बनके कंप्लेट हो गई है इसमें हम अब हम लटकन लगाएंगे ऐसे इसमें अच्छे से लटकन लगा देंगे ऐसे निकाल किसको अच्छे से नौट लगा देंगे बड़ climax